Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसी डीआईवाई home remedy जिससे आपके हाथों और पैरों की जो स्किन है वो बहुत ही ब्यूटीफुल एंड हेल्दी हो जाएगी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सर्दियों में हमारी जो स्किन है, खासकर हाथों और पैरों की, ये बहुत ही डल एंड ड्राई हो जाती है। तो आफ्टर एंड बिफोर इमेज में आप देख सकते हैं कि कितना फ़र्क आया है पहली बार ये रेमेडी यूज़ करने पर। तो सर्दियों में हमें ख़ास ज़रूरत होती है अपने हाथों पैरों का ख्याल रखने की। तो ये देखिए कितने डल एंड ड्राई मेरे हाथ हो चुके हैं, क्योंकि काफ़ी लॉन्ग टाइम से मैंने कोई भी रेमेडी यूज़ नहीं की है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही हेल्दी डीआईवाई home remedy, जिसके लिए मैंने सबसे पहले प्लास्टिक का एक चम्मच और बाउल लिया है। तो इसमें सबसे पहले हम Eno का एक पैकेट लेंगे। Eno का जो सेशेट है इसको हम पूरा ही ऐड कर लेंगे, क्योंकि Eno में सोडियम बायोकार्बोनेट और सोडियम कार्बोनेट होता है, साइट्रिक एसिड होता है, जो कि हमारी स्किन से गंदगी निकालने का काम करता है। और सेकंड हम यहाँ पे यूज़ करेंगे बेकिंग सोडा, जो हम खाने की चीज़ें बनाने में यूज़ करते हैं, लेकिन ये हमारी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये एंटी बैक्टीरियल होता है, एंटी फंगल होता है, एंटीसेप्टिक होता है और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण भी इसमें पाए जाते हैं। तो ये भी हमारी स्किन को हेल्दी रखने में बहुत ही यूज़फुल होता है। तो थोड़ी सी हम इसमें हल्दी डालेंगे, क्योंकि जो हल्दी है ये भी एंटीबैक्टीरियल होती है और इससे हमारी जो स्किन है उसमें वाइटनिंग आती है। तो इसको हम विनेगर में मिक्स करेंगे। विनेगर हमें बिल्कुल प्लेन लेना है, सिंपल। तो इसमें विनेगर में सोडियम होता है, फास्फोरस होता है, मैग्नीशियम होता है, vitamin A, vitamin B twelve and vitamin C पाए जाते हैं। तो हमें दो ढक्कन इसके विनेगर के हमें डालने हैं। तो इन सब चीज़ों को हमें मिक्स कर देना है। तो ये देखिए ये आपस में रिएक्ट कर रही हैं। तो इनको अच्छे से हमें मिक्स करना है। तो ये जो हमारा हेल्दी सा जो मास्क है ये बनके रेडी है हमारी स्किन को हेल्दी एंड ब्यूटीफुल बनाने के लिए। तो इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है ताकि इसकी जो झाग बन रही है फॉर्म वो बैठ जाए। तो ये बहुत ही हेल्दी सी home remedy हमारे पास बनके रेडी हो चुकी है। तो चलिए जानते हैं कि हमें कैसे इसको अप्लाई करना है। तो अपने हाथों को पहले पानी से अच्छी तरह से हमें वॉश कर लेना है और फिर डायरेक्टली हमें स्किन पर इसको यूज़ करना है। तो देखिए इसकी जो फोम है वो काफ़ी हद तक बैठ चुकी है। अब हम इसको यूज़ कर सकते हैं। दो मिनट के लिए इसको हमें बना के रखना है। तो अब डायरेक्टली हम इसको अपने हाथों पे अप्लाई कर लेंगे।
तो जो आपकी बिल्कुल डल एंड डैमेज्ड हो चुकी स्किन है वो बिल्कुल ही हेल्दी एंड खूबसूरत हो जाएगी और सालों से जो जमी हुई मैल है वो बिल्कुल उगल जाएगी और आपके जो रिंकल्स हैं हाथों पे, पैरों पे, ये बिल्कुल ही ठीक हो जाएंगे। तो इसको आप अपने हाथों पे, आर्म्स पे और फीट्स पे, अगर आपकी गर्दन काली है वहाँ पे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसे आपको अपने फेस पर यूज़ नहीं करना है क्योंकि इसमें विनेगर है तो वो हमारी स्किन के लिए हार्श हो सकता है। तो इसे सिर्फ हमें अपने हाथों, पैरों और बाजू पे यूज़ कर सकते हैं और गर्दन पे यूज़ कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से हमें अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने के बाद थोड़ा इसको रब करते जाना है क्योंकि थोड़ा सा दानेदार फॉर्म में इसका जो बेकिंग सोडा होता है तो उस वो स्क्रब की तरह हमारी स्किन पे वर्क करेगा। तो अच्छे से इसको अपनी स्किन पे रगड़ के हमें मसाज करना है। तो दो तीन मिनट के लिए आप इसको मसाज करिए। जब भी आप फ्री हों, आपके पास टाइम हो, तो आप वीक में इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ करें, तो आपकी स्किन जो है वो बिल्कुल हेल्दी रहेगी। हमें अपने फेस के साथ साथ अपने हाथों और पैरों का भी ख्याल रखना चाहिए क्योंकि वो भी हमारे चेहरे की तरह खूबसूरत ही होने चाहिए। तो पानी से अब, अब हमें इसको सिंपल पानी से वॉश कर लेना है। तो ये देखिए कितना अच्छा सा इफ़ेक्ट मेरे हाथों में देखने को मिल रहा है। मेरे जो रिंकल्स थे हाथों के, झुर्रियाँ पड़ी हुई थी, वो भी ठीक हो गई हैं और जो मैल थी वो भी निकल चुकी है। आप ये पहले जो मैंने इमेज साइड में देख सकते हैं कि पहले मेरे हाथ कुछ ऐसे थे और अब बिल्कुल healthy and beautiful glowing skin हो चुकी है। तो पहली बार में ही इसका फ़र्क देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो होप गाइस आपको ये रेमेडी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी यूज़फुल लगी है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल में आपको ऐसी यूज़फुल इन्फॉर्मेशन मिलती रहेंगी और मेरे चैनल में आपको ब्यूटी एंड स्टिचिंग से रिलेटेड बहुत सी videos मिलती रहेंगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। तो इस रेमेडी को आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिए और फ़र्क देखिए। Bye bye, take care.